मुझे मेरे काफ़ी दोस्त व्हाट्सएप पे मैसेज करते हैं, कॉल पे बात करते हैं और पूछते हैं कि क्या सर कोई ऐसी ट्रिक्स है जिसके ज़रिए हम अपनी लेज़ी पे की लिमिट को इंक्रीज कर सकें। दोस्तों, वीडियो आप शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा, मैं बताऊंगा कि आप अपनी लेज़ी पे की लिमिट को कैसे इंक्रीज कर सकते हो। दोस्तों, कुछ ना कुछ हम मिस्टेक करते हैं जिसकी वजह से हमारी जो लिमिट है वो इंक्रीज नहीं होती है, और मैं तो परमानेंट मिस्टेक करता ही रहता हूँ, इसलिए मेरी भी लिमिट आज तक इंक्रीज नहीं हुई है। लेकिन आप टेंशन मत लो, मैं जो आपको जानकारी बताऊंगा उसमें आपकी जो लिमिट है वो 100% इंक्रीज हो जाएगी अगर आप मेरे बताए हुए नियम से चलते हैं तो। पहले तो आप यहाँ पर देख लो कि लेज़ी पे की तरफ से मुझे जो लिमिट मिली थी वो थी एक हज़ार रुपये की, और मैंने इस एक हज़ार रुपये को बहुत यूज किया, बहुत यूज किया, लेकिन फिर भी मेरी लिमिट नहीं इंक्रीज हुई। तो इसका क्या रीज़न है मैं आपको बताऊंगा अपने इस वीडियो में। जो जानकारी मैं आपको बताने वाला हूं उसको आप ध्यान से सुनिएगा, और जो मिस्टेक मैं करता हूं वो मिस्टेक आप बिल्कुल मत कीजिएगा, ठीक है। तो आपकी जो लिमिट है वो इंक्रीज हो जाएगी। सबसे पहली जो मिस्टेक है जो मैं लगातार करता हूं वो आपको नहीं करना है। जितनी भी आपको लिमिट यहाँ पर देखने को मिलती है, जैसे मान लीजिएगा आपकी लिमिट पाँच हज़ार रुपये की है या चार हज़ार रुपये की है, मेरी लिमिट तो आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि एक हज़ार रुपये की है। मैं इसको जब चाहूँ एनी टाइम एनीवेयर अपने बैंक में ले सकता हूँ। तो सबसे पहला काम आपको ये करना है कि जो भी लिमिट आपको मिलती है उस लिमिट का आपको 80% यूज करना है। फॉर एग्जांपल के रूप में अगर आपकी लिमिट पाँच हज़ार रुपये की है तो आपको वहाँ पर 80% यूज करना है। 80% में कितना पैसा निकलता है वही आपको यूज करना है, ठीक है। आठ पंचालीस चार हज़ार रुपये आपको यूज करना है, और बाकी का बचा हुआ अमाउंट एक हज़ार रुपये वो आपको बैंक में ही छोड़ देना है, लेज़ी पे के अकाउंट में छोड़ देना है। मेरे भाई मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर आपको 20% का अमाउंट रखना ही होगा। अगर आप इस लिमिट को पूरा जीरो कर दोगे तो फिर ऐसा अगर आप करोगे तो आपकी जो लिमिट है वो कभी भी इंक्रीज नहीं होगी। और पहली गलती जो मैं लगातार यही करता हूँ, मैं इसकी लिमिट को पूरा निकाल लेता हूँ क्योंकि मुझे ज़रूरत पड़ती है इसलिए मैं निकाल लेता हूँ। लेकिन आपको नहीं निकालना है। अगर आप चाहते हो कि लिमिट इंक्रीज हो तो आपको नहीं निकालना है, ठीक है। दूसरा जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है दोस्तों, लेज़ी पे ने नया अपडेट निकाला है जो है पेमेंट मेथड के ऊपर, जिसमें लेजी के लेज़ी पे कह रही है कि आप अप, आप अपने बैंक से ऑटो पे इनेबल करवा दो, ठीक है। ऑटो पे इनेबल कराने से क्या होगा, आपकी कोई भी ड्यू मिस नहीं होगी। अगर इनकेस आप भूल जाते हो पैसा चुकाने में तो लेज़ी पे ऑटोमेटिकली आपके बैंक से पैसे काट लेगा। इससे आपकी कभी भी कोई भी ड्यू जो है वो मिस नहीं होगी, जिससे आपकी लिमिट अच्छी खासी इंक्रीज होगी।
और अगर आप ऑटो पे सेटअप कर लेते हो ना तो लेजी पे को लगता है कि ये बंदा काफ़ी अच्छा है और हमारे प्लेटफॉर्म पर ट्रस्ट करता है, इसलिए ये ऑटो पे इनेबल करके रखा है। तो दोस्तों लेजी पे भी आप पर ट्रस्ट करेगी और आपकी लिमिट को एक महीने के अंदर अंदर ही इंक्रीज करके दे देगी। इस बात का आप ध्यान ज़रूर रखें। तो मेरे भाई दो मिस्टेक है जो मैं करके रखता हूँ। पहली बात तो सारा पैसा नहीं निकालना है। दूसरी बात, अगर आपने अभी तक इनेबल नहीं किया ऑटो पे तो आपको इनेबल कर देना है। और मैं ये दोनों के दोनों जो ऑफ़र है ये मैं मिस करता रहता हूँ। मतलब ना ही मैंने यहाँ पर सेटअप ऑटो पे किया है और ना ही मैं यहाँ पर 80% जो पैसा बैंक में रखता हूँ, सीधा का सीधा पूरा पूरा विड्रॉ लगा लेता हूँ अपने लेजी पे अकाउंट से, जिसकी वजह से मेरी जो लिमिट है वो इंक्रीज नहीं हो रही हो रही है। और यही गलती आप भी अगर करोगे तो इंक्रीज नहीं होगी। तो दो गलतियां आपको सुधारना है और फिर देखो कमाल, एक महीने के अंदर आपकी लिमिट इंक्रीज नहीं हो तो मुझे कमेंट में लिख करके बताना, ठीक है। मिलेंगे नए वीडियो को लेकर के, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।